Singham Again की एडवांस बुकिंग रिपोर्ट कैसी रही है? Singham Again की एडवांस बुकिंग शुरू होते ही धमाकेदार रिस्पॉन्स देखने को मिला है। पहले दिन के कई शोज हाउसफुल हो चुके हैं, खासकर बड़े शहरों में। मुंबई, दिल्ली, पुणे और बैंगलोर जैसे मेट्रो शहरों में बुकिंग का ग्राफ तेजी से बढ़ा है। मल्टीप्लेक्स के अलावा सिंगल स्क्रीन थिएटर्स में भी बुकिंग की डिमांड काफी ज्यादा रही है, जो दर्शाता है कि फिल्म को सभी वर्ग के दर्शकों द्वारा काफी पसंद किया जा रहा है। एडवांस बुकिंग के आंकड़ों की बात करें तो पहले ही हफ्ते में फिल्म ने अच्छा खासा कलेक्शन कर लिया है। फिल्म के टिकट कई जगहों पर 80 से 90 प्रतिशत तक बिक चुके हैं। यह उम्मीद की जा रही है कि पहले वीकेंड पर बुकिंग का आंकड़ा 100 प्रतिशत तक पहुंच सकता है। रोहित शेट्टी की फिल्मों का क्रेज और अजय देवगन की सिंघम के रूप में मजबूत छवि का भी फायदा फिल्म को मिल रहा है। रोहित शेट्टी के डायरेक्शन और अजय देवगन की एक्शन से भरपूर भूमिका ने दर्शकों में भारी उत्साह पैदा किया है। लोग इस फिल्म का लंबे समय से इंतजार कर रहे हैं और सोशल मीडिया पर भी इसके ट्रेलर और गानों को खूब सराहा जा रहा है। फिल्म में रणवीर सिंह और दीपिका पादुकोण जैसे बड़े सितारे होने के कारण फिल्म के प्रति युवाओं में क्रेज और बढ़ गया है। व्यापार विश्लेषकों का मानना है कि Singham Again box office पर शानदार ओपनिंग करेगी। एडवांस बुकिंग रिपोर्ट के अनुसार इस फिल्म के पहले दिन की कमाई रोहित शेट्टी की पिछली फिल्मों से अधिक होने का अनुमान है। छुट्टियों के सीजन में रिलीज होने के कारण फिल्म का फायदा और भी बढ़ सकता है। अनुमान है कि ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर नया रिकॉर्ड बना सकती है। Singham Again की एडवांस बुकिंग रिपोर्ट से ये साफ है कि फिल्म दर्शकों के बीच धूम मचाने वाली है। इसके एक्शन, बड़े सितारों की मौजूदगी और सिंघम ब्रांड की लोकप्रियता को देखते हुए कहा जा सकता है कि फिल्म बॉक्स ऑफिस पर धमाकेदार कमाई करेगी।